पवित्र ईद उल जुहा के पावन अवसर पर सोमवार शहर शिलचर में एक बार फिर सनसनी की माहौल खड़ी हो गई है। शहर से सटे तारापुर क्षेत्र के मदन मोहन रोड में एक व्यक्ति के घर से बरामद हुए गोमांस को लेकर इलाके तनाव फैल गई है। स्थानीय लोग और विभिन्न हिंदू संगठन एकजुट होकर आरोपी के गिरफ्तार के मांग पर विक्षोभ प्रदर्शन किया। इधर इलाके के हालात बिगड़ते देख शिलचर सदर ओसी और तारापुर थाने के इंचार्ज सहित कछाड़ के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सुब्रत सेन घटनास्थल में पहुंचकर गोमांस उद्धार करते हुए थिनांग रंगमाई और चामलाक रंगमाई नाम के दो आरोपी को गिरफ्तार तो किया, लेकिन मांसकांड के मुख्य आरोपी फरार होने में सफल हुए। इधर स्थानीय लोगों ने हिंदू संगठनों के साथ मिलकर मुख्य आरोपी को गिरफ्तार करने के मांग पर आक्रोश जताते हुए प्रतिवाद को और भी बढ़ावा दिया और सभी एकजुट होकर तारापुर थाने का घेराव कर लंबे समय तक विक्षोभ प्रदर्शन भी किया। समाचार पाकर शिलचर के विधायक दीपायन चक्रवर्ती थाने में पहुंचकर पुलिस से बातचीत करते हुए मुख्य आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने का मांग किया और स्थानीय लोगों को इलाके के शांति व्यवस्था बनाए रखने का भी आवेदन किया। इधर घटनाक्रम को लेकर हिंदू संगठन के सदस्यों ने कहा कि शहर में गोमांस कांड या गाय की हत्या कभी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अगर जल्द से जल्द मुख्य आरोपी को पुलिस गिरफ्तार नहीं किया तो आने वाले समय में हालात बेहद नाजुक बन सकता है और इस घटनाक्रम से शहर भर में कोई अप्रिय वारदात गठित हुई तो पुलिस जिम्मेदार रहने का चेतावनी दिया। इधर हिंदू संगठन और स्थानीय लोगों के दबाव में आकर तारापुर पुलिस घटनाक्रम के कुछ ही घंटों के अंदर मांसकांड के मुख्य आरोपी जियानपुना रंगमाई को गिरफ्तार कर थाने लाकर छानबीन प्रक्रिया शुरू करने के बाद ही परिस्थिति नियंत्रित में आई है।